हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं उसका आइडिया आपको थोड़ी देर बाद मिलेगा। सबसे पहले यहाँ मैं आपको चार्ट पे दिखाना चाहूँगा। अगर आप इस चार्ट को देखें, ये आपका क्या है, रिलायंस का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मार्केट आपका gap up ओपन हुआ है। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि मार्केट आपका gap up ओपन क्यों होता है, यहाँ पे जो मार्केट gap up ओपन हुआ है इसके पीछे का रीजन क्या है। उसके बाद देखिए, ये जो gap up ओपन हुआ लगभग आपका 2400 के करीब gap up ओपन हुआ और यहाँ से प्राइस ऑल द वे आपका लगभग 2700 के करीब गया है। तो ये आपका लगभग 300 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा है, यानी लगभग यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि 10 से 15% के रेंज के करीब ये आपका अपसाइड मूव दिखाया है। तो इतना ज़बरदस्त अपसाइड मूव दिखाया है, क्या इसमें से हम 5% से 8% का प्रॉफिट बना सकते हैं? तो हम यही अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे कि मार्केट यहाँ पे जो gap up दिया है और गैप के बाद प्राइस आपका अपसाइड की तरफ ही निकला है और 10 से 15% का अपसाइड मूव दिखा है, तो यहाँ पे हम एटलीस्ट 5 से 7% या फिर 10% का प्रॉफिट हम कैसे बना सकते हैं, कैसे यहाँ पे हम बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करके मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हैं, वो हम इस वीडियो में फाइंड करने की कोशिश करेंगे। सिमिलरली अगर मार्केट आपका GAP DOWN ओपन होता है तो वहाँ पे भी हम कैसे अपना सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करके उससे प्रॉफिट बना सकते हैं, वही हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है क्योंकि रिसेंट टाइम्स में बहुत ज़्यादा मार्केट आपका gap up और GAP DOWN होता है और इससे अगर आप प्रॉफिट बनाना सीख जाते हैं तो आप कम समय में ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि इस तरह के हम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर बेसिस पे लाते रहते हैं और वो वीडियो आप मिस ना करें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको सीखते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए। अब एक चीज़ क्या है, रिलायंस का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम को लेके डाउट होगा। यहाँ पे टाइम फ्रेम आपको डेली चार्ट का इस्तेमाल करना या फिर वीकली चार्ट या फिर मंथली चार्ट, डेली चार्ट से नीचे नहीं जाना, क्योंकि यहाँ पे हमें कैंडल में मैच्योरिटी चाहिए और मैच्योरिटी हमें डेली चार्ट में मिलता है। तो आप डेली चार्ट से कम टाइम फ्रेम में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक्यूरेसी लेवल बहुत कम मिलेगा, इसलिए आपको मिनिमम ये चीज़ डेली चार्ट में काम करना ही होगा। तो यहाँ पे अब देखिए, ये जो गैप होता है, ये जो gap up होता है या फिर GAP DOWN हो, होता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रन अवे गैप्स या फिर कंटिन्यूएशन गैप। यानी प्राइस अगर आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, इसी में आपका gap up ओपन होके फिर प्राइस ऊपर गया और यहाँ से फिर आपका अपसाइड मूव दिखा रहा है, तो ये क्या हो गया, रन अवे गैप्स और कंटिन्यूएशन गैप्स हो गया। चाहे प्राइस आपका नीचे आ रहा हो, यहाँ पे फिर आपका GAP DOWN ओपन हुआ है, फिर आपका प्राइस नीचे साइड की तरफ एक कंटिन्यू है।
तो ये भी आपका कंटिन्यूएशन ऑफ गैप्स में भी आता है। कंटिन्यूएशन ऑफ गैप में क्या हो सकता है, आपका मार्केट gap up भी दिखा सकता है और gap down भी दिखा सकता है। तो इन दोनों gap up या gap down को प्ले करते हुए कैसे हम अपना बाइंग अपॉर्चुनिटी या फिर सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करके प्रॉफिट बना सकते हैं, बेसिकली हम इस वीडियो में इसी चीज़ के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहला एग्जांपल हमारा gap up का। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि मार्केट gap up क्यों ओपन होता है, वो यहाँ पे आपको समझने की जरूरत है। अब यहाँ पे देखिए, प्राइस आपका नीचे से अपसाइड की तरफ जा रहा है। अब क्या हुए होंगे, बहुत सारे लोग यहाँ पे एंट्री किए होंगे और बहुत सारे लोग एंट्री नहीं किए होंगे, वो अपॉर्चुनिटी मिस कर दिए होंगे। जब उनको लगा कि भाई इस प्राइस पे, इस प्राइस पे वो बाई करने के बारे में सोचे, तो अब क्या करेंगे, वो देखेंगे कि प्राइस आपका इस लेवल से अपसाइड की तरफ जा रहा है, तो क्या करेंगे, वो थोड़ा सा नीचे आने का वेट करेंगे, यानी वो वेट करेंगे कि अगर प्राइस इस लेवल पे या फिर इस लेवल पे आता है तो हम दोबारा एंट्री लेंगे, वहीं वो यहाँ पे एंट्री लेने के लिए बैठे होंगे। लेकिन क्या हुआ, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है। अब उनको क्या पता चल गया, अब उनको ये पता चल गया कि प्राइस यहाँ से नीचे आने वाला नहीं है। उनका ग्रीड बढ़ता चला गया, यानी उनको मन में क्या हो गया, फियर ऑफ मिसिंग आउट, यानी यहाँ पे अगर हम एंट्री नहीं लेंगे तो यहाँ पे हम अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे और जो मेरा प्रॉफिट बन सकता है वो प्रॉफिट मेरा नहीं बनेगा। तो ग्रीड और फोमो यहाँ पे जनरेट होता है, उसके कारण से क्या होता है, ये जो अपसाइड कंटिन्यू है इसी में बहुत सारे बायर्स फ्रेश एंट्री करते हैं, फ्रेश एंट्री ऑफ बायर्स होता है। अब यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज पकड़ लिया, कभी-कभी क्या होगा प्राइस रेंज भी नहीं पकड़ेगा, अपसाइड मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा, उसी में बहुत सारे बायर्स एंट्री करते हुए दिखेंगे, लेकिन यहाँ पे प्राइस एक आपका रेंज पकड़ा है। उसके बाद क्या हुआ, देखिए gap up मार्केट ओपन हुआ है, मतलब जैसे ही प्राइस आपका रेंज पकड़ा उसके बाद बायर्स यहाँ पे एंट्री करने के बारे में सोचें और जैसे ही आपका थोड़ा बहुत उनको प्राइस नीचे मिला वो यहाँ पे एंट्री किए। अब यहाँ पे प्राइस आपका gap up क्यों हुआ, बायर्स एंट्री करने के बाद भी। अब देखिए क्लोजिंग ये थोड़ा सा पॉजिटिव नोट पे दिया था और अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन ये हुआ होगा कि बहुत सारे बायर्स प्री मार्केट में पोजीशंस लगा दिए होंगे या फिर मार्केट क्लोज होने के बाद पोजीशंस लगाए होंगे। तो उसके कारण से क्या होगा, प्री मार्केट में इसका प्राइस इंक्रीज हो गया होगा और जब मार्केट ओपन हुआ होगा तो प्राइस इन्फ्लेटेड प्राइस यहाँ पे मिला होगा और डायरेक्ट आपका ये इन्फ्लेटेड प्राइस यानी ऊपर के प्राइस पे ये ओपन ही हुआ होगा। तो ऐसे सिचुएशन में आपका gap up ओपन होते नहीं, पहले से बहुत सारे बायर्स इंटरेस्टेड हो जाते हैं प्री मार्केट में ही और वहाँ पे वो बाइंग ऑर्डर डाल देते हैं, जिसके कारण से क्या होता है बाइंग ऑर्डर जो धीरे धीरे हायर प्राइस पे आने लगता है और एज ए रिजल्ट मार्केट आपका gap up ओपन होता है। तो gap up ओपन होने के पीछे क्या है, बहुत ज़्यादा बायर्स का इंटरेस्टेड होना, ये रीजन है कि मार्केट आपका gap up ओपन हुआ है। तो इस तरह का बायर्स के इंटरेस्टेड कारण से मार्केट जो gap up ओपन होता है उसको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं वॉल्यूम के बेसिस पे। अब यहाँ पे देखिए जब भी मार्केट आपका gap up ओपन होगा यहाँ पे वॉल्यूम बिल्डअप आपका जबरदस्त होगा। यहाँ पे देखिए वॉल्यूम बिल्डअप काफ़ी तगड़ा है, सिर्फ आपका gap up कैंडल पे ही वॉल्यूम बिल्डअप जबरदस्त नहीं होगा। इसके बाद इसका फॉलोअप भी वॉल्यूम बिल्डअप हमें अच्छा खासा देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए फॉलोअप वॉल्यूम भी अच्छा खासा हमें देखने को मिल रहा है। मतलब ये जो गैप है ये सस्टेनेबल है या नहीं है, और ये जो gap up के बाद भी प्राइस ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, उसका आइडिया हमें कहाँ से मिलेगा, वॉल्यूम से। यानी gap up के टाइम में वॉल्यूम बिल्डअप ज़्यादा होना चाहिए और ये वॉल्यूम बिल्डअप आगे भी कंटिन्यू होना चाहिए और ये वॉल्यूम बिल्डअप आगे भी कंटिन्यू है। मतलब ये क्या बना है, ये आपका रन अवे गैप बना और कंटिन्यूएशन गैप बना। मतलब अगर इस गैप में आप एंट्री नहीं लेंगे तो प्राइस यहाँ पे रुकने वाला नहीं है, प्राइस आपका और अपसाइड की तरफ जाने वाला और यहाँ पे आप अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। तो जो लोग यहाँ पे एंट्री किए किए, अब कुछ लोग क्या होंगे, यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी मिस कर दिए होंगे और वो देखे होंगे कि भाई अब gap up ओपन हो गया, अब यहाँ से प्राइस रुकने वाला है नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा, ग्रीड आपका और बढ़ गया होगा, यानी उन लोगों का ग्रीड यहाँ पे और बढ़ गया होगा और यहाँ पे ग्रीड के कारण से आनन फानन में लोग जिस भी प्राइस पे मार्केट है उसी प्राइस पे लोग एंट्री करना शुरू कर दिए। इसके बाद क्या होता है, प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाना स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे बहुत सारे फ्रेश बाय एंट्री करते हैं और सेलिंग करने के बारे में कोई सोचते भी नहीं है। तो अब यहाँ पे आपको एंट्री क्या लेना, कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, लेकिन कॉन्सेप्ट समझने से हमें पैसा नहीं मिलता। पैसा कहाँ पे मिलता है, सही टाइम पे एंट्री लेने पे, स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस पे। यानी अब यहाँ पे हमें इस अपॉर्चुनिटी से पैसा बनाना है, क्योंकि मार्केट को जितना भी समझ लेंगे मार्केट आपको रिवॉर्ड नहीं देगा, रिवॉर्ड देगा एग्जीक्यूशन पे। तो यहाँ पे हम इसका एग्जीक्यूशन सीखते हैं। अब देखिए मार्केट आपका gap up ओपन हुआ है। अब ये gap up आपका फॉल्स भी हो सकता है, आपको ट्रैप करने के लिए भी जाल बिछाया जा सकता है। तो इसलिए यहाँ पे हम वॉल्यूम देखेंगे, वॉल्यूम हमें सही ठीक ठाक लग रहा है, फिर भी हम इतना ज़्यादा भरोसा नहीं करें। क्या करेंगे, जो पहला gap up कैंडल दिया उसके हाईएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे। अब जैसे ही प्राइस इसके हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा विथ वॉल्यूम और स्ट्रॉन्ग कैंडल होना चाहिए। अब देखिए प्राइस आपका ये कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छा खासा है और सॉलिड स्ट्रॉन्ग कैंडल भी, मतलब सारा कुछ जो स्ट्रॉन्ग बायर्स का इंडिकेशन है, हिंट है, वो यहाँ पे हमें मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये लेवल पे हमारा एंट्री होगा, यानी यहाँ पे लगभग हम 2500 के आसपास हम अपना बाइंग अपॉर्चुनिटी लेंगे, यानी बाई करेंगे। यानी यहाँ पे हमने 100 पॉइंट ऑलरेडी अपना नुकसान कर दिया for the vision of safety, for the confirmation of up trend. उसके बाद हमने एंट्री ले लिया 2500 के प्राइस पे। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, उसके लिए हम प्रीवियस स्विंग हाई को फाइंड करेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए मेरा टारगेट 1 ये लेवल होगा और टारगेट 2 की बात करें तो मेरा ये लेवल लगभग टारगेट 2 के करीब जाता हुआ दिखेगा। तो आसानी से मुझे यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा, यानी यहाँ पे हम आसानी से 2650 तक के लेवल के लिए जा सकते हैं, यानी यहाँ पे हम 150 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से बना सकते हैं। और 150 पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब है कि 5 से 7% का प्रॉफिट यहाँ पे हम आसानी से बना सकते हैं। यानी मार्केट आपका 10 से 15% का प्रॉफिट दिया, पूरा का पूरा प्रॉफिट तो हम नहीं ले सकते, हमें लेने के बारे में सोचना भी नहीं है, नहीं तो आप ट्रैप में फंस जाओगे। आपको बस एक सही ठीक ठाक अमाउंट में प्रॉफिट लेना, पाँच से सात परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे हमने ले लिया। सारा कुछ कॉन्सेप्ट को समझते हुए with safety with safe trade यहाँ पे हमने सारा कुछ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। अब यही जो गैप है इसी को हम लोग बोलते हैं रन अवे गैप और कंटिन्यूएशन गैप्स। आगे कभी भी ये नाम सुनने को मिले तो आपको समझ जाए कि इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है और इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अब यहाँ पे एसएल क्या होगा, एसएल मैंने आपको नहीं बताया। अब देखिए एसएल आप यहाँ पे कैसे डिसाइड करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप यहाँ पे दो काम कर सकते हैं। जो अपसाइड ट्रेंड स्टार्ट हुआ है gap up से पहले, उसके लोएस्ट पॉइंट को यहाँ पे हम एज ए एसएल रख लेंगे, स्टॉप लॉस रख लेंगे, या नहीं तो जो कैंडल आपका gap up ओपन हुआ है, अगर प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट करता है, जैसे यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिला है, तो उसके बाद इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को भी हम एज ए स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो दो स्टॉप लॉस है, आप चाहो तो यहाँ पे भी स्टॉप लॉस रख सकते हैं, ये भी बन जाएगा और ये भी बन जाएगा। तो जहाँ पे भी आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में रहेगा वो यहाँ पे आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं और यहाँ पे वापस से बीएसई के डेली चार्ट पे ही आ रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, एक तो है कंटिन्यूएशन गैप और रन अवे गैप्स बनने का रीजन है कि बहुत ज़्यादा बायर्स का एक ही टाइम पे इंटरेस्ट आना, और वो क्या होते हैं, मार्केट क्लोज होने के बाद या फिर मार्केट खुलने से पहले बहुत सारे बाइंग ऑर्डर आते हैं, जिसके कारण से प्री मार्केट में प्राइस आपका अपसाइड की तरफ इंक्रीज होता चलता है और एज ए रिजल्ट मार्केट जब ओपन होता है तो काफ़ी हायर प्राइस पे मार्केट ओपन ही होता है, वही बनता है gap up का रीजन। अब gap up या GAP DOWN जो भी होता है उसके पीछे दो रीजन हो सकता है, एक तो बायर्स और सेलर्स का इंटरेस्ट होना, दूसरा न्यूज या इवेंट जब आता है उसके कारण से भी मार्केट आपका gap up और GAP DOWN होता है और उसके कारण से रन अवे और कंटिन्यूएशन गैप उसके बाद भी बनता है। जैसे यहाँ पे हमारे पास बीएसई का एक सटीक एग्जाम्पल है, यहाँ पे पहले से ही प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा था, तो उसके बाद क्या हुआ, स्प्लिट का यहाँ पे न्यूज आया, जिसके बाद क्या हुआ, लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो गए और इस न्यूज या फिर इवेंट के कारण यहाँ पे मार्केट आपका gap up ओपन होना शुरू हो गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्राइस आपका gap up ओपन हुआ है, पहली बार यहाँ पे gap up दिया है। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, यहाँ पे वॉल्यूम है, जितना छोटा कैंडल है उस लिहाज से यहाँ पे हमें वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे वॉल्यूम बिल्डअप का इंतजार करेंगे, यानी इस गैप के बेसिस पे हम यहाँ पे ट्रेड लेने के बारे में नहीं सोचेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट नहीं मिल रहा। जब तक हमें वॉल्यूम सपोर्ट नहीं करेगा तब तक यहाँ पे हम एंट्री के बारे में नहीं सोचेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, मार्केट आपका वापस से यहाँ पे थोड़ा बहुत gap up ओपन हुआ, यहाँ पे gap up ओपन हुआ है। अब जब इस कैंडल पे मार्केट आपका gap up ओपन हुआ तो यहाँ पे वॉल्यूम अभी भी कम है, यानी यहाँ पे अभी भी हम एंट्री लेने के बारे में नहीं सोचेंगे, लेकिन मार्केट आपका gap up ओपन होता चला आ रहा, ये हमें यहाँ पे आइडिया मिल गया, मतलब बायर्स पहले से इंटरेस्टेड हैं। अब ये जेन्युइन गैप है या फिर ट्रैप है या फिर इसके बाद मार्केट नीचे आ सकता है, इसका आइडिया हमें नहीं है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, वॉल्यूम बिल्डअप का इंतजार करेंगे। जब तक हमें वॉल्यूम बताएगा नहीं, हम वॉल्यूम की तरफ से जब तक क्लियरेंस नहीं मिलेगा तब तक हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे, चाहे हमें यहाँ पे बाई करने का मौका मिले या फिर ना मिले। उसके बाद इस कैंडल पे देखेंगे तो यहाँ पे हमें वॉल्यूम अच्छा खासा देखने को मिला है। तो इस कैंडल पे जैसे हम वॉल्यूम बिल्डअप देखेंगे तो हम इसके लोएस्ट पॉइंट पे एंट्री करेंगे या फिर इसके बीच में जहाँ पे भी हमें मौका मिलेगा वहाँ पे हम एंट्री करेंगे। उसके बाद आपका प्राइस ऊपर गया और प्रीवियस जो भी स्विंग हाई होगा या फिर प्राइस आपका एक पार्टिकुलर लेवल तक ऊपर जाने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेलिंग एसएल का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको टारगेट फाइंड करने में कहीं भी दिक्कत हो रहा तो क्या कीजिए, आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कीजिए। क्या कीजिए, जैसे प्राइस आपका ऊपर चलते चलता है स्टॉप लॉस अपना इंक्रीज करते चलिए और जब भी आपको क्या मिल जाए, दो परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न आपको मिल जाए तो क्या करना है, बाइंग प्राइस के करीब या फिर बाइंग प्राइस से थोड़ा सा ऊपर आपको अपना स्टॉप लॉस ले आना, यानी दो परसेंट आपके फेवर में मार्केट जाने के बाद आपको वहाँ पे नुकसान नहीं होना चाहिए किसी भी कंडीशन में, चाहे आपका एसएल क्यों ना हिट हो जाए लेकिन आपको नुकसान नहीं होना चाहिए। तो आप इसी तरीके से अपना एसएल इंक्रीज करते चलिए और उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way कहाँ से कहाँ तक इंक्रीज हुआ है लगभग देख सकते हैं 750 करीब यहाँ पे मैक्सिमम एंट्री ले सकते हैं। एंट्री तो मेरा 700 करीब बनेगा, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट हम लेते हैं 750 और यहाँ से प्राइस ऑल the way आपका 1000 के करीब गया है, यानी 250 पॉइंट का मूव दिखाया और 250 पॉइंट का मूव का मतलब है कितना परसेंट हो गया लगभग यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका लगभग 20% से 30% के करीब ही आपका अपसाइड मूव दिखाया है। तो यहाँ से अगर आप 10% से 15% के करीब भी अपना प्रॉफिट निकाल लेते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट होगा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज करके। और ये अभी आपका ऑल टाइम हाई के करीब है, तो प्रीवियस स्विंग हाई या स्विंग लो का इस्तेमाल आप यहाँ पे नहीं कर सकते क्योंकि ये ऑल टाइम हाई के करीब यार प्राइस आपका गया है। तो इस तरीके से देख सकते हैं जो रन अवे गैप्स है और कंटिन्यूएशन गैप है, इसके बेसिस पे यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं। अब यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, अगर हम इस कैंडल पे एंट्री लेते हैं तो प्रीवियस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट रहेगा इसको हम एज एस एल रख सकते हैं, यानी तो इसका जो लोएस्ट पॉइंट है इसको भी आप एज एस एल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखते हुए प्रीवियस जो भी कैंडल लगता है उसके लोएस्ट पॉइंट को यहाँ पे आप स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हैं। अब यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं रन अवे गैप्स का, नीचे साइड की तरफ जिसमें मार्केट आपका GAP DOWN ओपन हुआ है और यहाँ पे हम टीसीएस के डेली चार्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में है। मतलब यहाँ पे मार्केट आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया। अब जब मार्केट नीचे गिरता बहुत सारे लोग वेट करते हैं कि प्राइस आपका वापस से ऊपर आएगा। अब क्या हुआ, यहाँ पे आपका इनगल्फिंग बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन किया और काफी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनाया।
अब ये रेड कैंडल देखने के बाद लोगों को लग गया कि प्राइस अब ऊपर आने वाला नहीं है, हमें आनंद फानन में सेल करके निकलना पड़ेगा। तो क्या हुआ, प्री मार्केट में ही आपका ज़बरदस्त सेलिंग पोजीशंस बनना स्टार्ट हो गया, सेलिंग ऑर्डर लगना स्टार्ट हो गया, यानी प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया। और जब मार्केट ओपन हुआ तो ये काफ़ी लोअर प्राइस पे मार्केट ओपन हुआ है। और जब मार्केट इतना ज़बरदस्त आपका GAP DOWN दे तो इसके ओपनिंग प्राइस पे ही क्या करना आपको, यहाँ पे एंट्री करना है और यहीं पे आपको क्या करना, सेल करना। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको समझना, दो जगह आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं, अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। जब इतना थोड़ा लंबा गैप दिखे तो प्रीवियस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट रहता है उसको भी आप एज ए एसएल के रूप में रख सकते हैं, यहाँ पे अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर इस कैंडल का लेंथ छोटा रहा तो क्या कर सकते हैं, इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो आपका एक सूटेबल स्टॉप लॉस बनेगा। तो दो रख सकते हैं, अगर कैंडल का लेंथ ज़्यादा हो तो इसके लोएस्ट पॉइंट, कैंडल का लेंथ छोटा हो तो इसके हाईएस्ट पॉइंट को भी आप एज ए एसएल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। दो एसएल है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, सिचुएशन को देखते हुए थोड़ा बहुत आपको एडजस्टमेंट यहाँ पे करना पड़ेगा। अब क्या हुआ, इसके पीछे कॉन्सेप्ट हमें समझ में आ गया कि प्राइस आपका नीचे गया और प्राइस आपका नीचे जा सकता है, कुछ न्यूज़ या इवेंट भी आता है उसके कारण से भी प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा सकता है। तो उसके कारण से भी यहाँ पे आपको यही सिचुएशन देखने को मिल सकता है कि बहुत ज़्यादा सेलर्स यहाँ पे at the same time active हो जाते हैं और प्राइस आपका GAP DOWN ओपन होता है। अब यहाँ पे क्या बना, रन अवे और कंटिन्यूएशन गैप बना, मतलब मार्केट अगर आपका GAP DOWN ओपन होता है तो वो GAP DOWN कंटिन्यू रहेगा। अब जो लोग यहाँ पे एंट्री नहीं लिएंगे वो क्या देखें कि प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, मतलब चाहे वो सेल करे या फिर जो भी बाई किए वो निकलने का मौका खोजेंगे। तो देखेंगे कि भाई प्राइस अब ऊपर आने वाला नहीं है, तो यहाँ पे क्या जनरेट होगा, फियर जनरेट होगा, यानी अगर हम यहाँ पे सेल नहीं किए तो प्राइस बहुत नीचे जा सकता है और बहुत मुझे नुकसान हो सकता है। इसलिए आनंद फानन में क्या करेंगे, वापस से हर एक लेवल पे सेलिंग स्टार्ट हो जाएगा और प्राइस आपका नीचे जाना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ एंट्री लेना, स्टॉप लॉस ये हो गया और प्रीवियस स्विंग लो जो भी है वो हमारा टारगेट बन जाएगा। पहला टारगेट लगभग आपका इसके आसपास बनेगा। उसके बाद देखिए फिर से आपका यहाँ पे ज़बरदस्त GAP DOWN मार्केट ओपन हुआ है। अब देखिए जो भी लोग यहाँ पे सेल किए होंगे, ठीक है, उसके बाद अब फाइनली लोगों को लगा होगा कि प्राइस और ज़्यादा नीचे गिरने वाला, इसलिए अभी मौका है सेल करके निकल जाओ। तो उसके बाद क्या हुआ, वापस से यहाँ पे प्री मार्केट में ज़बरदस्त सेल ऑर्डर लगा होगा हर एक प्राइस पे। जैसे ही सेल ऑर्डर इंक्रीज होता है प्राइस आपका डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और इनिशियली में मार्केट आपका इस प्राइस पे GAP DOWN ओपन हुआ है। तो उसके पीछे का रीजन वही है। अब यहाँ पे देखिए वॉल्यूम आपका ज़बरदस्त है, इस कैंडल पे भी वॉल्यूम आपका ज़बरदस्त है और वॉल्यूम बिल्डअप आपका कंटिन्यू है, मतलब GAP DOWN ओपन होने के बाद भी कंटिन्यूएशन ऑफ गैप फॉर्म करने के बाद भी वॉल्यूम कंटिन्यू है, वॉल्यूम बिल्डअप अच्छा खासा बना हुआ है। इसलिए इस गैप के बेसिस पे हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, सारा कुछ पोजीशंस एग्जीक्यूट करेंगे।
तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा और इस कॉन्सेप्ट के बेसिस पे कैसे आप ट्रेड ले सकते हैं, कैसे आप प्रॉफिट बना सकते हैं, वो चीज़ समझ में आ गया। और कभी भी यहाँ पे आपको पूरा का पूरा प्रॉफिट के लिए नहीं जाना, प्राइस आपका इस लेवल से यहाँ तक आया और पूरा का पूरा प्रॉफिट आप नहीं निकाल सकते, उसमें से छोटा सा पोर्शन आपको प्रॉफिट बनाना, पूरा का पूरा प्रॉफिट के चक्कर में जाओगे तो आप बहुत जगह ट्रैप हो सकते हो। इसलिए आपको बस अपने हिस्से का प्रॉफिट देखना, बाकी जिसके हिस्से का जो प्रॉफिट है वो अपना बना के ले जाएगा। तो इस चीज़ पे फोकस करना, इससे आप ट्रैप से बचे रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये यूनिक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इस तरह कॉन्सेप्ट आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।